विदेश मंत्री S. जैशंकर ने अमेरिका की धर्ती से कैनडा को ऐसा धोया कि टूडो के सुर बदलने शुरू हो गए विदेश मंत्री ने आसान भाशा में साफ कर दिया कि लोक तंत्र की दुहाई देकर खालिस्तानी एजेंडा चलाने वाले कैनडा के पीम टूडो के पास अब खालिस्तान प्रेम छोडने का ही रास्ता बचा है वाशंग्टन में जैशंकर नरम कैनडा अमेरिका के तेवर हालिस्तान आतंकवाज पर प्रहा प्रूडो पर सबसे बड़ावाद मिजर फाइल्स पर डिप्लोमसी डायलोग भारत और कैनडा में चल रही तलखी के बीच अमेरिका में विदेश मंत्री एस जैशंकर ने एक बार फिर से ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर ना सिर्फ कैनडा बलकि पश्चिमी देशों को आईना दिखा दिया साथ ही खालिस्तान और आतंकवाज के मुद्दे पर जीरो टॉलरेंस की नीती क्लियर कर दी है जैशंकर के इस बयान ने अमेरिका को तो उसका डाइरा समझाया ही साथ ही ये भी साफ कर दिया कि भारत जानता है कि आतंकवाज और खालिस्तान के पनागारों को कैसे जवाब देना है जैशंकर के जवाब के बाद अब कैनेडा के प्रधान मंत्री टूडो की हालत खराब है अमेरिका से उसे बड़ी आस्ती उसे लगा कि अमेरिका भी भारत तो घेरेगा लेकिन यहां तो पासा उल्टा पड़ गया वहीं अब भारत में एक बार फिर कैनेडा से सबूत मांग लिये हैं नो दिन से जैसंकर अमेरिका में है कई मौकों पर उन्होंने कैनेडा के आरोपों पर चम कर प्रूडो को लतार लगाई वाशिंग्टन दी-सी में थिंग टैंक के साथ चर्चा के दौरान विदेश मंत्री डॉक्टर एस जैसंकर ने स्टाप कहा कि हकीकत बयान बाजी से कोसो दूर है दरसल कैनेडा के पधान मंत्री जस्टिन टुडो के बयानों में भी नर्मी स्टाप तोर से देखी जा सकती है क्योंकि भारत पर आरोप लगाने के बाद से किस कदर जस्टिन टुडो पूरी दुनिया में अलग थलग पड़ रहे हैं ये शिकन उनके चेहरे पर साफ नजर आ रही है कैसे देखिए एक और कनेडा अब तक भारत के खिलाफ सबूत नहीं दे पाया वहीं दूसरी ओर भारत और कनेडा के बीज चल रहे तनाव का असर अब ब्रिटेन में भी देखने लगा है वहाँ भारती और चायुक विक्रम दोराई स्वामी को खालिस्तानी चरंपंथियों ने स्कॉटलिंड के गुर्दवारे में प्रवेश से रोकने का दुफ्सा हस्तिया जिसके बाद भारत में खड़ी प्रसीक्रिया देते हुए एक्शन की मांग की है भारत में खालिस्तानी आतंक को लेकर पहले ही चेताबनी और चिंता जाहिर की थी और भारत में खालिस्तानी ठिकानों पर एनाईये टावर तोड एक्शन भी कर रही है लेकिन कैनेड़ा की टूडो सरकार सियासी फाइदे के लिए उन्हें पाल पोस रही है यही वज़े है कि जैसे टूडो ने निजजर हत्या पर भारत को घेरा तो भारत में भी कड़े तेवर दिखाए सबसे पहले कैनेड़ा के राजनेक को बाहर किया दूसरा भारतिये नागरिगों को अडवाईजरी जारी की तीसरा वीजा सेवाओं पर रोक लगाई चौथा खालिस्तानियों की संपत्ती जब्द की और पांचमा ओस्याई कार धारकों पर नकेल करती भारत में अमेरिका की धरती से कैनेड़ा का खालिस्तान प्लान तो एक्सपोज किया ही है दौरे के आखरी दिन शिरी शिरी रभी संकर के कारेकरम में विश्व गुरू भारत वाला संदेश भी दिया भारत की बढ़ती ताकत को कनेड़ा ने कम आकने की कोशिश की वहीं अमेरिका भी वैश्विक कूट नीती का हवाला देकर दोस्त कनेड़ा के लिए भारत को ज्यान देने का प्रयास कर रहा था लेकिन भारत ने कनेड़ा के साथ साथ अमेरिका को भी लाओडन क्लियर मैसेज दिया है कि भारत जूटे आरोप नहीं सहेगा और नहीं जूटे आरोपों की पैरोकारी को और देश की शांती भंग करने के लिए राजधानी से लेकर सीमा पर आतंकी साधश रच रहे है दिल्ली में तीन ISIS आतंकियों की तलाश हो रहे है तो वहीं कुपवाड़ा में दो गुस पैठियों को सेना ने मार गिरा है देश पर के अलग-अलग हिस्सों में आतंकी ISIS करेक्शन और खालिस्तानी टेरर को लेकर एनाईय का बड़ा आपरिशन चल रहा है आईसिस के तीन आतंकी देश की राजधानी में चिपे होए है जबकि एक आतंकी पुमान में घूम रहा है दिल्ली में चिपे आतंकी के तलाश में पुलिस और एनाईय की जॉइंट टीम राजधानी की गलियों में दना दन चापे मार रही है आईसिस के आतंकी उपर तीन लाख रुपे का इनाम है आतंकी मुहमद शेहनवाज, आतंकी रिजवान अली, आतंकी अब्दुल्ला फयाज, वहीं चौथा आतंकी तलाश लियाकत जिस पर तीन लाख रुपे का इनाम है वो उमान में है इस इलाके में एक इनपुट था कि कुम का डेरा जो इलाका है मचेल सेक्टर का वहाँ उस दियंतल रेखा से गुस्पैट ही गुस्पैट की कोशिच कर सकते है एक जॉइंट ऑपरेशन लाँच किया गया बारतिया सेना और जमुकश्पीर बिलीज ने दोनुने मिलकर ये ऑपरेशन लाँच किया और जैसे ही एक संदिक हरकत दिखी तो उनको ललकारा गया एक ब्रीफ एनकाउंटर हुआ जिसमें दो मिलिटर्स जो है गुस्पैटी उनको मार गिराया गया है और दोनु जो बताया जा रहा है अभी तक सूत्रू के हवाले से के पाकिस्तानी मूली के हो सकते हैं आला कि जो पहचान है अभी तक ऑफिशली सारविजनिक नहीं की गई है बताया जा रहा है कि मारे गए दोनों आतंकियों से भारी मात्रा में गोराबारूद मिले हैं यानि आतंकी बड़ी साजिश के तहट आये थे बीते कुछ वक्त में सीमा पर घुसपैट की कोशिश बड़ी है बर्वबारी के मौसम से पहले आतंकी भारत में दाखिल होकर अपने नापात इरादों को अनजाम देना चाहते हैं उनके पास दो एक एफट सेवल राइफल, 90 राउंड और 2100 रुप्या पाकिस्तानी करंसी मिली है और कुछ और आपती जनक सामगरी भी बरामत की गई हैं दोनों के शव रिट्रीव कर लिए गए हैं और पहचान की प्रक्रिया भी जारी है लगातार जो इनपुट्स हैं खुफिया विबाग के पास के लाउंचिंग पैट पे करीबं तीन लाउंचिंग पैट जो सीमा के उस पर नीलम घाटी में एक्ट्यू हैं डेट सो से ज़्यादा ऐसे ट्रेन मिलिटंट है जो गुस पैट की फिराक में हैं और बरबारी होने से पहले वे चाते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो मिलिटंट है वो इस तरफ धके ले जाए इसलिए लगातार जो पूरी नीयंतर रेखा इसको हाई अलर्ट पे रखा गया है देश के भीतर और सिमा पर भारत की खुफ़े अजन्सिया बहुत जोकस हैं इसलिए आतंक क्योंकि हर साज़िश फेल हो रही है इससे पहले एनाईये ने पिछले दिनों पंजाब, हर्याणा, राजिस्थान, यूपी और उत्राखंड में कई जगों चापे मारी की थी कुलमिला का देश में खालिस्तानी, आइसिस और पाकिस्तान प्रायजिट आतंक का भारत मूत और जवाब दे रहा है और गिने चुने आतंक की इसी बॉकलांट में साज़िश रच रहे है प्रचंड हेलिकॉप्टर हो या प्रोजेक्ट उद्भव चीन और पाकिस्तान जैसे देशों के हर चाल को नाकाम करने के लिए भारतिय सेना अपनी शक्ती को अचूग बना रहे है देखिए देशित में ये स्पेशल रिपोर्ट प्रोजेशल रहे है कि दुश्मनों पर अब प्रचंड प्रहार प्रचेन गंथों में छिपा युद्ध में जीत का मंत्र प्रोजेक्ट उद्भव का वार नहीं जेल पाएंगे चीन पाकिस्तान चीन की चार और पाकिस्तान के नापाक इरादों पर अब होगा प्रचंड प्रहार जैसे जैसे भारत की सेन्य ताकत बढ़ती जा रही है दुश्मनों की ही माकत कमजोर होती जा रही है दरसल भारती सेना 156 नए लाइट कॉमबेट चॉपर प्रचंड खरीदने जा रही है इनमें से आर्मी को 90 और एरफोर्स को 66 हलिकॉप्टर्स मिलेंगे अभी सेना के पास 15 प्रचंड हलिकॉप्टर्स हैं जो पिछले 15 महिनों में शामिल किये गए दुनिया के सबसे चुनौति पूर्ण मौसम और दुर्गम इलाकों में हलिकॉप्टर्स का टेस्ट किया गया था अपने इरादों पर प्रचंड खरा उतरने के बाद सेना इस पर भ्रोसा जता है आपको बता दें कि सब 156 चौफर्स स्याचिन ग्लेशर से लेकर लोसी के इलाकों में तैनात होंगे इसका मतलब यह हुआ कि प्रचंड हलिकॉप्टर्स के तैनाती भारत से सटे चीन और पाकिस्तान के बॉर्डर पर होगी प्रचंड हलिकॉप्टर्स के सबसे बड़ी खासित यह है यह दुनिया का एक मात्र ऐसा अटैक हलिकॉप्टर है जो 5000 मीटर के उचाई पर उड़ भी सकता है और लैंड भी कर सकता है यानि चीन की सीमा से लगे स्याचिन और पूर्वी लग्दाख के उचाई वाले इलाकों में तैनाती के लिए यह सबसे उप्योगी अटैक हलिकॉप्टर हो सकता है यही वज़ा है कि सेना जल्द से जल इसे अपने बेड़े में शामिल करना चाहती है खास बात ये भी है कि है हलिकॉप्टर पूरी तरह स्वदेशी है इसका एक एक पुर्जा भारत में बनाया गया हाली में भारती वायु सेना प्रमुक एरचीफ मार्शल वी आर्ट चौधरी ने स्वदेशी करन को बढ़ावा देनी के लिए लगबग 100 और हलके लड़ाकों विमान बनाने पर जोर दिया था भारती सेना दीरे दीर भारी लड़ाकों विमानों को हटा रही है और उसकी जगे लाइट कॉमबेट एरक्राफ्ट रख रही है भविश्य में भारत सरकार इन रड़ाकों हलिकॉप्टर्स को ग्लोबल मार्केट में भी रखेगी सूत्रों के मताबिक वायू सेना ने हलिकॉप्टर्स की खरीदी के लिए सरकार को प्रफोसल दे दिया है अप्रोवल मिलने के बाद भारत में फ्रचंड युग का शुबारंब होगा वैसे भी भारत में चीन के हरकतों को पहले ही दुनिया के सामने उजागर कर दिया है अब आपको बताते हैं कि भारती सेना जुद्ध में दुश्मनों को आसानी से मात देने के लिए प्राचीन भारती गंतों का अध्यन करेगी भारती ग्रंतों की मदद से अब भारती से ना भविश्य में आने वाले खत्रों से निपटने के लिए नया रण कौशल सीखेगी भोपाल में आज दमदार एरशो हुआ सुखोई, जगवार, मिराज, तीज़से जैसे फाइटर जेट्स ने उडान भरी और आस्मान में हैरत अंगिस कर्तब दिखाए जिस हिंगिरी को रहे खमन उसका चू अंकार करे वर्षा आंधी आतफ अखन ना कर सके जिसको विखन भारतिये वायू वीरों की ये गर्जना देश की हिंबत है और दुश्मनों के दिलों में देह्शत पैदा करने की एक बानगी है होपाल के आस्मान में वायू सेना के फाइटर जेट ने चीन और पाकिस्तान के प्राण वायू निकालने वाली उडान भड़ी वायू सेना के बाहु बली चिनूप ने बड़े तालाब के उपर अपनी पोजिशन होल्ड की तो लोग रोमांचित हो उठे तेजस ने फुल स्पीड के साथ कर्टब दिखाते हुए हवा में गोते लगाए वायू बीरों का ये चजबा और हिम्मत देखकर हर भारतिये का सीना गर्व से चोड़ा हो गया एरशो के दोरान भोजेश्वर महादेव के सम्मान में एरक्राफ्ट ने आस्मान में त्रिशूल का आकार बना कर सबका दिल जीत लिया छे हजार फीट की उजाई पर सूर इक्रण विमानों का आस्मान में भारतिये वायू सिना के हैरत अंगेज गर्दबों ने अलग ही अनुभाव कराया भारत में ही विक्सित किये गया अड्वांस मार्क्ट्री हेरिकाप्टर्स ने भी एरशो के दौरान उडान भरी और आत निर्वर भारत का जिज़वा दिखाया भारतिये वायू बीरों ने गजराद फॉर्मेशन दिखाया कि कैसे युद्ध के दौरान बिना लैंड किये वो लगातार उरान भज सकते हैं और दुश्मन को नेज़को नाबूत कर सकते हैं विशाल काय सी वन थर्डी जे सूपर हर्कुलिस विमान ने आस्मान में प्रित्वी फॉर्मेशन दिखाई तो धरती और आस्मान में विमान की गर्जना सुनाई दी सीमा पार दुश्मनों के ठिकाने तबाह करने की एक शमता रखने वाले जगुआर विमान ने शमशेर फॉर्मेशन के जरिये आस्मान में कर्दब दिखाए तो पूरा आस्मान जेगुआर की गर्जना से गूंट उठा वायू वीरों की सारंग टीम के चार एचेल धुरुब हेलिकाप्टर्स ने हवा में दिल कश्चे बना कर सबका दिल जीत लिया फ्लाइ पास में लड़ा को विमान एस्यो थर्टी, मिराज 2000, जगवार, LCA तेजस, हॉक्स, हेलिकाप्टर चिनू, MI-17 V5, चेतक, LLH और परिवहन विमान C-130 और IL-78 शामिल हुए सूर एकरेन एरोबेटिक टीम, सारंग हेलिकाप्टर डिस्प्ले टीम और आकाश गंगा टीम ने भी कारिकरम में प्रदर्शन कर अपना दम दिखाया किरर मार्क टू की फॉर्मेशन के साथ हॉपाल का आसमान तिरंगे से रंग गया भायूसेना ने एरशो के जरीए शक्ति प्रदर्शन किया और दुश्मन देशों को अपनी ताकत दिखाई भौपाल के आसमान में उड़े फाइटर जेट्स ने दिखाया कि कैसे हिंदुस्तान के वायूवी सीमाओं की हिफाज़त के लिए तो तयार हैं ही जरुरत पढ़ने पर सीमापार कभी भी स्ट्राइक कर सकते हैं विरो रिपोर्ट जी मीडिया और इस वक्त एक बड़ी खबर मिल रही है लंदन में भारती उच्चायोग का बयान आया है ग्लास गो में जो गटना हुई उस पर ये बयान आया है और इस बयान में कहा गया है कि साज़श के तहट इस घटना को अंजाम दिया गया साज़श में शामिल तीन में से एक सांसद है उच्चायोग की कार का दर्वाजा जबरन खोला गया तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं भारतिय उच्चायोग का बयान इस मामले को लेकर आ गया है लंदन में भारतिय उच्चायोग ने ये बयान जारी किया है और ये बताया है कि ग्लास्गो में जो घटना गटी उस घटना को साज़श के तहट अंजाम दिया गया है इस साधिश में शामिल तीन में से एक सांसद है ये जानकारी भी उच्चायोग की तरफ से दी गई है और ये भी बताया गया है कि उच्चायोग की कार का दर्वासा जबरन खोला गया तो ये बड़ी खबर इस वक्त बता रहे हैं भारती उच्चायोग की ये कार जिसका दर्वासा जबरन खोला गया भारती उच्चायोग ने इस गटना की पुष्टी करते हुए इस पश्टूट से ये जानकारी दी है कि उच्चायोग की कार का दर्वासा जबरन खोला गया थ और इस पर अपनी आपती भारत की तरफ से पहले ही दर्ज कराई जा चुकी है लंडन में भारतिय उच्चायुक्त का ये बयान सामने आया है जिसमें बताया गया कि सादश के तहद इस गटना को अंजाम दिया गया और उच्चायुक्त की कार का दर्वाजा जबरन खोला गया आपको बता दें कि ग्लास गो में एक गुर्दवारे पहुँचे थे भारतिय उच्चायुक्त और उन्हें वहां से प्रबंधन कमेटी से मुलाकात करनी थी उन्हें बुलाया गया था लेकिन वहाँ पर पहले से मौझूद खालिस्तान समर्थकों ने उन्हें वहाँ पर रोक दिया और बताया है ये जा रहा है कि जबरन उनकी गारी का दर्वाजा खोला गया और इसके बाद यहाँ से उच्चायोक तो वापस स्लोट गए जानकारी उच्चायोक की तरफ से ये दी गई है कि साधिश के तहट इस घटना को अंजाम दिया गया इस साधिश में तीन लोग शामिल थे और उच्चायोक की कार का दर्वाजा जबरन खोला गया ये जानकारी उच्चा योग की तरफ से दी गई है उच्चा योग का ये बयान आया है तो ग्लासकों में जो गटना हुई उसके बाद भारत की तरफ से भी कड़े शब्दों में आपत्ती दर्ज कराई गई है विक्रम दुराई स्वामी को वहाँ पर जाने से रोका गया उनकी गाड़ी का दर्वाजा जबरन खोलने की कोशिश की गई और इस बात को लेकर अब उच्चा योग की तरफ से भी बयान जारी किया गया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लंदन में भारतिय उच्चा योग का बयान आया और उच्चा योग ने बयान जारी करते हुए ग्लास को में हुई घटना पर विस्तार से जानकारी दी है और ये कहा है कि साज़श के तहट इस घटना को अंजाम दिया गया क्योंकि आपको ये बता दे कि गुर्दवारा जाना था विक्रम दुराई स्वामी को जो उच्चा योग ने है और उन्हें वहाँ पर जाने से रोका गया था विशाल पांडे ज्यादा जानकारी के साथ इस वक्त हमारे साथ जुड़ गया है विशाल क्या कहा है उच्चा योग ने जरा विस्तार से बताएं पर उच्चा योग की गाड़ी का दर्वाजा फोडने का प्रयास किया लंडन के हाई कमिशन का यह साथ पर भारत की जहना है कि इस मुद्धे पर सर्मजद खेत्र से पुलिस को जाज करने की जरूरत है किसी भी विवाज से बतने के लिए उच्चा योग को वहां से तुरंट रवाना हो गए और कालिकम को जो आयूजब थे उन्होंनों भी बीच बचाओ किया जिसकी वज़े से बड़ी घटना को रोका जा सका है और फिल्हान भारत में FCDU और Metropolitan Police के सामने इस मुद्बे को उठाया है इस शर्मजद खटना को भारत में बहुत पुर्जोर तरीके से बागे जिशाल बहुत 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 धन्यबाद आपका इस पूरे अब्डेट के लिए और देशित में अब बात चीन में चल रहे एशिन गेम्स की जहां आज भी भारत का शांदार प्रदर्शन जारी है भारतिये खिलाडियों ने आज भी दमदार खेल दिखाया है और दो गोल्ड मेडल हासिल किये हैं जियां आज दो मुकाबलों में भारत को गोल्ड मेडल मिले हैं टैनिस के मिक्स डबल्स में रोहन बोपन्ना और रुतुजा भौसले ने स्वण पदक जीता है शुरुवाती सेट दो चैसे हारने के बाद भारतिये जोडी ने दमदार बापसी की और सूपर टाइब रेक दस चार से जीता भारत को आज दूसरा गोल्ड मेडल स्कुष टीम ने दिलाया है मेंस स्क्वैश टीम ने पाकिस्तान को हरा कर गोल्ड मेडल अपने नाम किया है स्क्वाश में 2014 के बाद भारतीय टीम ने पहली बार एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल हासिल किया है तो आज दो गोल्ड मेडल जीतने के साथ ही एशिन गेम्स में भारत के मेडल की संख्या गोल मिलाकर 36 हो गई है जिसमें 10 गोल्ड और 13 सिल्वर मेडल शामिल है तो चीन के हंग जाओ में आज एक भारत पाकिस्तान का मुकाबला हुआ और ऐसा मुकाबला हुआ कि वो उसका रोमाज किसी तरह कम नहीं था यह मुकाबला था सकॉश में जहापर फैनल में भारत को जीत मिली और हमने जीत लिया गोल्ड मिडल मेंड्स टीम में और हमारे साथ वो खड़े हैं जिन्होंने आखरी में जब आपकी धड़कने बहुत बढ़ रही थी आपकी धड़कने मुझे लग रहा काभू में थी ज तो एक्चली अगर मेरे तीनों सीनियर्स का सपोर्ट नहीं होता तो ये इस विद नॉट भी पॉसिबल तो बस बहुत कुछ है हम अबे आखरी मैच आपका था और सब कुछ आपके उपर आगया था और डाउन चल रहे थे हम तो उस वक्त हम देख रहे थे सौरव से भी बातचीत आपकी चल रही थी क्या चल रहा था उस वक्त दिमाग में कि इतने बड़े स्टेज पर और आखरी में आपी के उपर आके पुरी देश की निगाही टिकी हुई थी सौरव से कल रात भी बात हुई थी और उसने बोला देखो मैच ही है अगर आप बाहर का शोर बंद कर दे और जो शौर आपको खिलनी है उस पर फोकस करें तो फिर बहुत असान हो जाता है फिर आप यह नहीं सोचते हो कि अगर मैं हार गया क्या होगा कि मैं जीत गया तो क् अगर यह सौरव महेश या हैरी का लास्टेशन गेम्स रहा क्योंकि उनका एज काफी सीनियर है तो मैंने सिर्फ उनके लिए फाइट किया है आज जीत पाकिसान के खिलाफ मे लिए तो तोड़ी और स्पेशल हो जाती है देखो हमारे लिए तो गोल मेडल जीतना मोस्ट इंपोर्टन था ऑगर आप सब के लिए अगर इंडिया के लिए और स्पेशल हो तो फिर ठीक है और स्पेशल है